JAGTE RAHO. जब तुम अष्टावक्र को सही सही समझ जाओगे ना, फिर तुम ध्यान देना, तुम सब कुछ करोगे और कुछ भी ना करोगे। तुम सब कुछ बोलोगे और कुछ भी ना बोलोगे। तुम सब जगह जाओगे और कहीं भी ना जाओगे। जनक की भांति जनक कहते हैं, अहो आश्चर्य है, मैंने संपूर्ण जगत का त्याग कर दिया, संपूर्ण संसार का त्याग कर दिया। अरे महल में बैठे हैं, राजसी वस्त्र पहने हुए हैं, राज सिंहासन पर भी बैठे हुए हैं, राजसी भोज भी खा रहे हैं, और सभी वस्तुओं का त्याग कैसे? केवल बोधपूर्वक। बोधपूर्वक जनक ने ये जान लिया कि ये सब चीज़ें उनसे व्यर्थ हैं, उनसे भिन्न हैं। जनक पहचान गया कि मैं दृष्टा हूँ, मैं साक्षी हूँ, मैं परमात्मा हूँ। और जब मैं परमात्मा हूँ तो महल किसका था? जनक का। राज दरबार किसका था? जनक का। जब महल ही ना रहा, जब जनक ही ना रहा, तो जनक का महल कहाँ? जब जनक ही ना रहा तो जनक का राज दरबार कहाँ? केवल बोध मात्र, बोध मात्र से सारे संसार का त्याग हो गया। अगर तुम अष्टावक्र को ठीक ठीक समझ गए ना, तो तुम्हें भी जीवन में ना कुछ पकड़ना है ना कुछ छोड़ना है, और तुम्हें किसी चीज़ की भी आवश्यकता नहीं है। और तो और एक बार समझने के बाद तुम्हें मेरे सन्यास की भी आवश्यकता नहीं है। और अगर तुम नहीं समझ पा रहे, तुम्हें अभी भी अड़चन है, तुम्हारा मन अभी भी उस बात को नहीं स्वीकारता है, तो हिम्मत करो, आगे बढ़ो, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सन्यास दूंगा, मैं तुम्हें ध्यान का मार्ग दिखाऊंगा, फिर उस ध्यान के मार्ग पे तुम चलो। तो अभी ना सही तो एक साल बाद फिर तुम्हें जब उस बात का अनुभव होगा तो तुम्हारे भी भीतर घटना घटेगी, तुम्हारा भी जागरण होगा, तुम भी जागोगे। फिर तुम्हें मेरी यही बात दोबारा याद आएगी कि करने को कुछ था ही नहीं। परमात्मा बिल्कुल ठीक कहते हैं कि यहाँ करने को कुछ भी नहीं है। सन्यास लेने से पहले एक बार ठीक ठीक समझ लो कि सन्यास क्या है, मेरे सन्यास का मतलब क्या है। मैं तुम्हें कोई तुम्हारा तथाकथित सन्यास नहीं देने वाला हूँ कि तुम सन्यास लो, पत्नी बच्चे छोड़ो और जंगल भाग जाओ, पहाड़ों में चले जाओ। अरे ये कैसा सन्यास? ये तो भगोड़ा है, ये तो भगोड़ा होकर जीवन जीना है।
मैं जो तुम्हें सन्यास दे रहा हूँ उस सन्यास का केवल इतना ही मतलब है कि तुम्हारे पैर में एक कांटा लगा, अब तुम जंगल में से जा रहे थे, तुम कांटे को कैसे निकालो? तो तुमने कहीं से दूसरा कांटा उठाया और उस कांटे से पहले वाला कांटा निकाल दिया और पहले वाले कांटे को फेंक दिया। अब क्या करोगे? क्या दूसरे कांटे को सजो के रखोगे कि पहले वाले कांटे ने जहाँ सुराख किया था पैर में, अब दूसरा कांटा तो बढ़िया था, उसने पहला कांटा निकाल दिया, अब उस सुराख में दूसरे कांटे को लगा ले, क्या रखोगे ऐसा? नहीं ना। तुम क्या करोगे? तुम पहले वाले कांटे को और दूसरे कांटे को दोनों को फेंक दोगे। पहले वाला कांटा तुम्हारा संसार था, मैंने तुम्हें संन्यास दिया, ये दूसरा कांटा है, इस कांटे से तुमने पहले वाले कांटे को निकाल फेंका। जब तुम जाग गए तो तुम दूसरे कांटे को भी फेंक दो। फिर संन्यास होना या ना होना तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। संन्यास तो केवल दूसरा कांटा है तुम्हारे पहले कांटे को निकालने के लिए। मैं तुम्हें संन्यास में बांध नहीं रहा हूं, केवल एक उपाय दे रहा हूं, एक अवलंब दे रहा हूं, वो भी कुछ समय के लिए। जिस दिन तुम संन्यास लेके ध्यान करोगे, भीतर जाओगे, जाग जाओगे ना, फिर तुम्हें स्वयं ही पता चल जाएगा कि हमें संन्यास क्यों दिया गया। केवल एक अवलंब के लिए। संन्यास से तुम्हें बांधना नहीं है। संन्यास केवल एक कांटा तुम्हारे पहले कांटे को निकालने के लिए। और अगर तुम इतने ही समझदार हो कि तुम बिना दूसरा कांटा लिए ही पहला कांटा निकाल सकते हो, तो तुम निकाल सकते हो। फिर तुम्हें दूसरे कांटे की आवश्यकता नहीं है। अगर तुम अष्टावक्र को ठीक ठीक समझ जाओ ना, तो तुम्हें संन्यास की भी आवश्यकता नहीं है, तुम्हें किसी वस्तु की आवश्यकता नहीं है। बस होता क्या है कि तुमने जो मन में दृढ़ भावनाएं बनाई हुई है ना कि मुक्ति के लिए कुछ करना है, बस ये कुछ करना है उसका ही एक छोटा सा रूपांतर है कि तुम संन्यास लो और ध्यान करो। तुम अपने घर बार, स्त्री, पुत्र, कार, कोठी में आसक्त थे, मैंने तुम्हें दूसरा कांटा रूपी संन्यास दिया। अब इस दूसरे कांटे से तुमने पहला कांटा निकाल दिया। तो संन्यास तो एक औषधि है। जब तक तुम किसी बीमारी से ग्रसित हो, अहंकार रूपी बीमारी, मोह रूपी बीमारी, मैं से ग्रसित हो, तुम उसके ग्रसित होने से बचने के लिए तुम अपने पुराने पुराने तथाकथित ज्ञान को छोड़ने के लिए संन्यास लो। फिर ये औषधि जब तुम ठीक हो जाओगे तो बची हुई औषधि घर के किस कोने में पड़ी रहेगी, किस कबाड़ में वह पड़ी रहेगी, क्या तुम्हें इसका भान होता है? नहीं। तो फिर वह संन्यास तुम्हारा हुआ ना हुआ, ना पकड़ना ना छोड़ना, किसी काम का ही नहीं आएगा। तो यही तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ। इस संन्यास से तो तुम्हें अपने पुराने संसारिक बंधनों का निवारण करना था, और फिर मेरे संन्यास के बाद तो तुम लाल वस्त्र पहनो, हरे पहनो, नीले पहनो, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मैं कोई ये नहीं कहता हूँ कि तुम लाल ही वस्त्र पहन के रहना। क्यों? क्योंकि तुम्हें कोई लाल वस्त्र पहन के अपने को ज्ञानी और दूसरे को ज्ञानी तो मानना नहीं है। ये तो उन तथाकथित महात्माओं की बात है जो लाल वस्त्र पहन के अपने को ज्ञानी और दूसरे को ज्ञानी मानते हैं। मेरा संन्यास तो केवल दूसरा कांटा है। अगर तुम्हें वैसे ही समझ आ जाए तो तुम्हें इसकी भी ज़रूरत नहीं है। तुम्हें पहला कांटा निकालना आ गया तो तुम्हें दूसरे कांटे की कोई भी आवश्यकता नहीं है। और अगर तुम्हें पहला कांटा नहीं निकाला जा रहा है तो फिर मेरा दूसरा कांटा उठाओ, हिम्मत करो, आगे बढ़ो, मेरे पास आओ, संन्यास लो, ध्यान करो, JAGTE RAHO.